दोस्तों, आज जिस बिजनेस के बारे में हम बात करने वाले हैं वो एक्चुअली में एक बहुत बड़ा बिजनेस है। उसका नाम है Arcelor Mittal. जी हाँ, इस कंपनी के जो चेयरमैन एंड सीईओ हैं उनका नाम है मिस्टर lakshmimittal, जो अपने आप में एक बहुत बड़ी मिसाल है हम सबके लिए। आज उनकी नेटवर्थ 10 बिलियन डॉलर से भी ज़्यादा की है और 2005 के अंदर तो वो इस दुनिया के थर्ड रिचेस्ट पर्सन थे। वो एक बात कहते हैं कि बिजनेस के अंदर ना अपने इमोशंस कभी भी मत लाया करो, लॉस हो जाएगा। इनका जन्म हुआ था 15 जून 1950 राजस्थान के अंदर, एक बहुत ही मिडिल क्लास फैमिली के अंदर। इनका बिजनेस इस्पात इंटरनेशनल के नाम से जाना जाता था। तो आज हम जानेंगे कि इस्पात इंटरनेशनल का सफ़र कैसे हुआ और कैसे वो बना Arcelor Mittal. दोस्तों, Arcelor Mittal इस दुनिया की सबसे बड़ी स्टील मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है। आज की डेट में इनका रेवेन्यू 70 बिलियन डॉलर से भी ज़्यादा है। वो हम कभी-कभी कहते हैं ना कि ठंडा मतलब कोका कोला, वॉशिंग पाउडर मतलब निरमा, नूडल्स मतलब मैगी, लेकिन स्टील मतलब Arcelor Mittal. जी हाँ, 1973 के अंदर सिर्फ एक मिल था इनके पास इंडोनेशिया में, और आज की डेट में चाहे दुबई का बुर्ज खलीफा हो या दुबई का 7 स्टार होटल बुर्ज अल अरब हो या वर्ल्ड ट्रेड सेंटर हो अमेरिका में, या ऑर्बिट टावर हो लंदन का, रॉकफेलर सेंटर हो अमेरिका में, एम्पायर स्टेट बिल्डिंग हो, या हर जगह पे जितनी भी सबमरीन्स हैं या फिर मिलिट्री के टैंक्स हैं, एयरक्राफ्ट्स हैं और जितनी भी शिप्स हैं, ये सारी चीज़ें बनाता है Arcelor Mittal. आज इनकी सक्सेस के 5 स्ट्रैटेजीज दूंगा आपको जो आप भी इंप्लीमेंट कर सकते हैं। पहला है big vision and plan of action, बड़ा विजन और प्लान ऑफ एक्शन। इन्होंने ये देखा कि 1989 तक सिर्फ एक ही मिल था इनके पास और इनको पूरे 16 साल लग गए थे एक मिल को बड़ा करने में। इन्होंने दिमाग लगाया, बहुत सोचा इन्होंने कि यार मैं किस तरीके से अपने बिजनेस को एक्सपैंड कर सकता हूँ। इन्होंने ये देखा कि मैं अपनी इंडस्ट्री को बड़ा कैसे करूं, जबकि इनके पास रिसोर्सेज भी लिमिटेड थे, कैपिटल भी बहुत लिमिटेड था, मैन पावर भी बहुत लिमिटेड थी और ग्रॉस मार्जिन तो पहले से ही लिमिटेड था, लेकिन अनलिमिटेड करेज और कन्विक्शन था इनके अंदर। इन्होंने की फैक्टर्स ऑफ ग्रोथ पे ध्यान दिया। इन्होंने देखा कि डिमांड जो है वो सप्लाई से काफ़ी ज़्यादा है। अब सप्लाई कम क्यों है, इसका इन्होंने रीज़न पता लगाया। जब इन्होंने रीज़न पता लगाया इस चीज़ का, तो इनको पता लगा कि जो प्रोडक्शन है वो बहुत इनएफिशिएंट है, अच्छी प्रोडक्शन नहीं है कहीं पे भी। अब इन्होंने ये देखा कि इंडिया के अंदर बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट रेगुलेशंस थे और अनफ्रेंडली थे बिजनेस के लिए। इन्होंने बहुत सोचा, इन्होंने देखा अब मैं ग्लोबली एक्सपैंड करूंगा। इन्होंने वर्ल्ड वाइड एक्सपेंशन का प्लान बनाया। उसके बाद इन्होंने ये देखा कि अब मेरे को चाहिए स्पीड और एफिशिएंसी और इसी से आएगी मेरी स्केलेबिलिटी।
दूसरी स्ट्रेटजी है एक्विजिशन एंड टर्न अराउंड। जो भी सस्ती कंपनी होती है उसको खरीद के प्रॉफिटेबल बना देते हैं। ये क्लोजली ऑब्जर्व करते हैं अपने सारे के सारे कॉम्पिटिटर्स को कि कौन डूब रहा है मेरे बिजनेस में। डीप एनालिसिस करते हैं हर एक बिजनेस में कि क्या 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 दिक्कतें चल रही हैं बाकियों के बिजनेस के अंदर। ये सोचते हैं कि मैं कैसे एक्सपैंड करूं। अब पैसा तो इनके पास इतना ज़्यादा था नहीं, तो इन्होंने एक रास्ता निकाला लीज एंड बाय ऑप्शन। मतलब पहले ये लीज करते थे और उसके बाद उसको प्रॉफिटेबल करके खरीद लेते थे। अब इन्होंने सबसे पहला अपना एक्विजिशन किया था ट्रिनिडैड एंड टोबैगो कंपनी का। उनके मिल्स खरीदे थे 1989 के अंदर, उसको टर्न अराउंड किया, वहाँ पे बहुत मेहनत करी और उसको प्रॉफिटेबल बना दिया। अगला इन्होंने एक्विजिशन किया था बालसाज मिल का, जो कि मेक्सिको के अंदर है। ये इन्होंने किया था 1992 में और उसको टर्न अराउंड किया और फिर बहुत प्रॉफिटेबल भी बनाया। इसी तरीके से ये बहुत सारे एक्विजिशंस करते गए और अपना एम्पायर एक्सपैंड करते गए। 2004 में एल एन एम होल्डिंग्स और इस्पात इंटरनेशनल का मर्जर हुआ और उसके बाद इस्पात इंटरनेशनल बन गई मित्तल स्टील इनकॉर्पोरेशंस। इनकी अगली स्ट्रैटेजी है प्लो बैक ऑफ प्रॉफिट्स। मतलब जो इनको प्रॉफिट होते थे ये उसको बिजनेस के अंदर री इन्वेस्ट करते थे। देखो, बड़ा करने का बिजनेस दो तरीका है। एक होता है कि आप डेट ले लो, बहुत ज़्यादा उधार ले लो और उसको बिजनेस में इन्वेस्ट कर दो एक्सपैंड करने के लिए, जो कि एक्चुअली में अनिल अंबानी ने अपने बिजनेस के साथ किया था। दूसरा तरीका होता है कि आप अपने जो एग्जिस्टिंग प्रॉफिट्स हैं उनको थोड़ा सा बढ़ाओ और उन प्रॉफिट्स को फिर री इन्वेस्ट करो अपने बिजनेस में और ज़्यादा एक्सपैंड करने के। दोनों तरीके के अपने एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस एक्चुअली में होते हैं। देखो, जब आप डेट लेके एक्सपैंड करते हो तो यहाँ पे आपका एक्सपेंशन जल्दी हो जाता है क्योंकि पैसा लेने में ज़्यादा कुछ लगता नहीं है। यहाँ पे आपका एक्सपेंशन थोड़ा सा स्लो होता है कंपेयर टू डेट फंडिंग। अब यहाँ पे लेकिन रिस्क बहुत ज़्यादा होता है क्योंकि आपने पैसा उधार लिया है तो आपकी लायबिलिटी है। यहाँ पे रिस्क कम होता है कंपेरेटिवली क्योंकि कोई लायबिलिटी नहीं है आपके पास। यहाँ पे आपकी बिजनेस की क्रेडिबिलिटी कम हो जाती है क्योंकि आपने लोन पे बिजनेस एक्सपैंड किया है और यहाँ पे बिजनेस की क्रेडिबिलिटी बढ़ जाती है। अब इन्होंने ये डिसाइड किया कि यार मैं डेट एक्सपेंशन नहीं करूँगा, मैं अपने प्रॉफिट्स को रीइन्वेस्ट करके एक्सपैंड करूँगा। एक्विजिशन करने के बहुत सारे बेनिफिट्स होते हैं, कुछ बेनिफिट्स मैं आपको अभी बताता हूँ। देखो, पहला बेनिफिट होता है कि कॉस्ट इफेक्टिव होता है बहुत ज़्यादा। दूसरा बेनिफिट होता है कि कम रिस्की होता है। तीसरा बेनिफिट होता है कि रिड्यूस्ड कोका कॉस्ट पर कस्टमर एक्विजिशन आपको कम पड़ती है, कम एफर्ट लगता है बिजनेस बड़ा करने में, कम टाइम कंज्यूमिंग होता है क्योंकि पहले से बिजनेस मिल जाता है, इंस्टॉल्ड मशीनरी और टेक्नोलॉजी मिल जाती है आपको, एग्जीक्यूशन आसान हो जाता है क्योंकि पहले से बिजनेस बिल्ड है, एग्जिस्टिंग मैन पावर मिल जाती है और सबसे बड़ी बात ईज ऑफ ऑपरेशंस होता है। अगली स्ट्रैटेजी है in depth research and management. ये अपनी मैनेजमेंट पे बहुत पैसा खर्च करने में बिलीव करते हैं, अपनी टीम को इकट्ठा करते हैं। देखो, स्ट्रॉन्ग मैनेजमेंट होने के ना एक बिजनेस के अंदर मेनली दो फायदे होते हैं और ये बहुत बड़े होते हैं। पहला फायदा होता है सस्टेनेबिलिटी, आपके बिजनेस को सस्टेन करने के लिए एक स्ट्रॉन्ग मैनेजमेंट की जरूरत है। दूसरा फायदा होता है स्केलेबिलिटी, बिजनेस बड़ा भी तो करना है ना लेकिन आखिरकार। अब इन्होंने क्या किया, इन्होंने डिटेल्ड एनालिसिस और ड्यू डिलिजेंस करते हैं हर एक्विजिशन को करने से पहले, अपनी सारी की सारी टीम को इकट्ठा करते हैं।
सबको बुलाते हैं ये, फाइनेंस वालों को बुलाते हैं, मार्केटिंग वालों को बुलाते हैं, एचआर वालों को बुलाते हैं, ऑपरेशंस वालों को बुलाते हैं, लीगल वालों को बुलाते हैं, सबको बुला के इकट्ठा करते हैं और कहते हैं एनालिसिस करो, प्रॉपर प्लान बनाओ। अब ये सबसे पहले चेक करते हैं बिजनेस रेगुलेशंस कि जहाँ पे मैं बिजनेस एक्सपैंड करने वाला हूँ वहाँ पे एक्चुअली में लॉज क्या है। उसके बाद ये देखते हैं कॉस्ट, मेरे को कॉस्ट कितनी पड़ेगी, सारी कॉस्ट को एनालाइज करते हैं। उसके बाद ये चेक करते हैं कि क्या क्या रनिंग प्रॉब्लम्स है, क्या क्या दिक्कतें आ रही हैं उस बिजनेस के अंदर कि वो चल नहीं रहा है। फिर ये चेक करते हैं कि टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट क्या चाहिए, मैं क्या क्या टेक्नोलॉजी डाल सकता हूँ ताकि ये बिजनेस टर्न अराउंड हो पाए। उसके बाद टर्न अराउंड प्लान बनाते हैं, पूरा का पूरा प्रोसेस एनालाइज करते हैं और उसके बाद ये लोग बिड्स प्लेस करते हैं, बिडिंग करते हैं खरीदने के लिए बिजनेस को। और जब इनकी बिड एक्सेप्ट हो जाती है, जब ये बिड जीत जाते हैं, उसके बाद ये बिजनेस को एक्वायर कर लेते हैं। ये अपने एम्प्लॉयज़ को बुलाते थे और बोलते थे कि बड़े गोल सेट करो। इन्होंने डेली मीटिंग और रिपोर्ट रखवाई, जॉब रोटेशन करी, लोगों को अलग अलग काम आ गए, ट्रांसफर्स करे, लोगों को बाहर भेजा काम करने के लिए। लेबर के साथ रिलेशनशिप बहुत क्लोज मेंटेन करते हैं ताकि इनके रिवोल्ट्स ना हो ऑर्गेनाइजेशन के अंदर। इंक्लूसिव गोल सेटिंग, भाई गोल ऐसे बनाओ कि तुम्हारी भी ग्रोथ हो और ऑर्गेनाइजेशन की भी ग्रोथ हो। प्रोसेसेस बिल्ड करें ताकि काम आसान हो जाए। कॉस्ट को शुरुआत से ही ध्यान रखा। इन्होंने अपने बिजनेस और पॉलिटिकल रिलेशंस का बहुत ज़्यादा यूज़ किया। 2005 में इंटरनेशनल स्टील ग्रुप को एक्वायर किया इसी के बल पे। 2006 में आर्सेलर खरीदा 33 बिलियन डॉलर में। 2017 में एस्सार स्टील को एक्वायर किया बयालीस हज़ार करोड़ में। दो लाख चौबीस हज़ार से भी ज़्यादा एम्प्लॉयज़ काम करते हैं आज 49 कंट्रीज़ के अंदर। और देखते ही देखते इनका बिजनेस आज इतना बड़ा और इतना प्रॉफिटेबल हो गया है। Arcelor Mittal का एक फंडा बताता हूँ, I buy the bleeders and turn them into gold mines and then my competition bleeds. जो लोग बिजनेस में लॉस में हैं उनको पहले खरीद लो, उनको प्रॉफिटेबल बना दो, कंपनी बड़ी कर लो और फिर मेरा कॉम्पिटिटर्स अपने आप घुटने टेक देते हैं। दोस्तों आपने इस वीडियो से क्या सीखा मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, और कोई भी आपका क्वेश्चन हो तो कमेंट सेक्शन में डालो, मैं आपका क्वेश्चन का आंसर ज़रूर करूँगा। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो यार वीडियो को लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब कर दो ताकि ऐसी पावरफुल वीडियोस कभी भी मिस ना करो, और इस वीडियो को शेयर करना अपने सारे दोस्तों के साथ ताकि वो भी इससे कुछ ना कुछ सीख पाए। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए ध्यान रखिए अपना।